सिर्फ दस रुपये से आप अपने बालों को अच्छा सा कलर दे सकते हैं। अगर आपके बाल वाइट हैं तो आप बहुत ही अच्छा सा ब्लैक कर सकते हैं। सो गाइस देखते रहिए वीडियो में।
Hey guys, welcome to my channel benaturalkhushi. आज मैं आप लोग के साथ में शेयर करने वाली हूँ निशा नेचुरल कलर। ये ब्लैक कलर है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो लिखा गया है नेचुरल ब्लैक। और ये काफ़ी अच्छा सा आपके बालों में कलर कर देता है। वाइट अगर आपके बाल हैं तो वो उन्हें अच्छे से ब्लैक कर देता है। और ये हर्बल केयर है, ये आपके बालों में इस इन सारे इंग्रेडिएंट्स से मिक्स किया हुआ पाउडर है। और ये आपके बालों को silky and shiny soft hair करता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेंशन किया गया है nisha natural henna besed hair colour. ये आपके बालों को अच्छे से कवर करता है कलर करने के लिए, नेचुरली ब्यूटीफुल आपके बालों को बहुत ही सुंदर बनाता है नेचुरल तरीके से। सो, आप यहाँ पे बैक पे देख सकते हैं, यहाँ पे इसको यूज कैसे करना है। आपको इस पाउडर को अच्छे से फाड़ के पानी में, थोड़े पानी में डाल के इसको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद से इसको अपने बालों में अप्लाई करना है। आप अपने बालों में अप्लाई करने से पहले अपने बालों को शैम्पू या साबुन से धो लें अच्छे से। धोने के बाद से इसका अप्लाई करें। और इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस आप देख सकते हैं टेन रुपीज़ है। और इसकी क्वांटिटी टेन ग्राम है क्वांटिटी इसकी। और ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, नेचुरल है। कुछ ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें इसमें ऐड नहीं की गई हैं, बस ये नेचुरली जो चीज़ें हैं इसमें ऐड की गई हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं गुड़हल है, नीम है, ये है आंवला, ये है एलोवेरा, ये है सिकाकाई। ये सारी इनमें चीज़ें मेंशन की गई हैं और इसमें अच्छे से लगाने के लिए भी बताया गया है। सो गाइस अब इस पैकेजिंग को हम अच्छे से फाड़ देंगे। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी पहले से फाड़ के रखा है और इसका पाउडर भी मैंने निकाल दिया है। अब मैं आपको दिखा देती हूँ इसको मिक्स कैसे करना है। और हाँ, मैं आप लोग को एक बात और बता देना चाहती हूँ कि मेरे चैनल पे कमेंट आया था कि इससे बाल वाइट होते हैं। नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता है, बाल आपके वाइट नहीं होते हैं, बट इसका कलर जो है वो काफ़ी ज़्यादा टाइम तक नहीं रहता है। एक या डेढ़ से दो महीने तक ही रह सकता है, इससे ज़्यादा नहीं रहता है। और आपको इसको लगाने के बाद से बालों को धुलने धुलना नहीं है शैम्पू से, नॉर्मल वाटर से इसको क्लीन कर लेना है। क्लीन करने के बाद से इसको वैसे ही छोड़ देना है। अगले दिन आप शैम्पू करके इसको अच्छे से क्लीन कर सकते हैं।
इसको मिक्स करने के लिए आप चाहें तो कांच का कटोरी ले सकते हैं और बालों में कलर करने वाला एक ब्रश मिलता है, आप वो भी ले सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप कट, किसी भी कटोरी में लगा सकते हैं, किसी भी ब्रश से, हाथ से भी इसको अपने बालों में अप्लाई कर सकते हैं। सो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं बाल कितने ज़्यादा पके हुए हैं।
आ, बहुत ही ज़्यादा वाइट वाइट बाल हो गए हैं। जड़ के बालों में आप लोग देख सकते हैं इधर पे बहुत ही ज़्यादा वाइट हो चुका है बाल। मेहंदी लगाने से पहले अपने बालों में आप जब आप मेहंदी लगाने जा रहे हो तो अपने हाथों में अच्छे से कोई पॉलीथीन या ग्लव्स पहन लें, जिससे कि आपके हाथ में कलर ना लगे, क्योंकि ये बहुत ही डार्क कलर चढ़ जाता है हाथों पे तो आपका हाथ ब्लैक हो जाएगा। सो इसके लिए आप हाथों में कोई भी पॉलीथीन लगा लें। फिर मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ। अप्लाई करते टाइम आपको ध्यान रखना है कि आपके जो बाल हैं वो अच्छे से कलर हो जाएं, कोई भी वाइट ना रहे। ऐसा होता है कि ऊपर ऊपर लगाओ अंदर नहीं लगता तो बाल वाइट के वाइट ही रह जाते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है, बस मांग निकाल निकाल के आपको पूरे बालों में अच्छे से अप्लाई करना है। अगर आपका कम बाल है तो पूरा अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा। दो दो पै, दो पैकेट अगर आप मिक्स करोगे तो आपका अच्छे से अप्लाई हो जाएगा। सो ये देख रहे हैं आप लोग, अच्छे से मैं अप्लाई कर रही हूँ। पूरा अप्लाई करने के बाद से मैं आपको दिखा देती हूँ। सो अभी हमारा पूरा अप्लाई हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छे से कलर इसका अभी से दिखाई दे रहा है कि कितना डार्क कलर आएगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि बाल आपके अभी से ब्लैक ब्लैक दिख रहे हैं। ये मेहंदी है, ये आप देख सकते हैं कितना ब्लैक दिखाई दे रहा है। सो इसको क्लीन करने के बाद से आपके बालों में कितना अच्छा सा कलर आएगा आप लोग खुद से जान सकते हैं। सो आपको अब अप्लाई करने के बाद से अपने बालों को जूड़ा बना लेना है। जूड़ा बनाने के बाद से कोई भी कलेचर लगा लेना है। सो इसको आधे घंटे के लिए छोड़ देना है ऐसे ही। अब आप देख सकते हैं बालों में कितना अच्छा सा कलर आ गया है। ये ब्लैक भी हो गए हैं, काफ़ी अच्छा शाइन भी कर रहे हैं। और इस मेहंदी से आपके बाल बहुत ही ज़्यादा सिल्की और शाइनी हो जाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितने अच्छे से कलर हो गया है, वाइट बिल्कुल भी नहीं है। सो आप भी इसका यूज़ करें।